साध संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पर। आज फिर मैं आपके लिए एक बहुत ही सुंदर साखी लेकर आई हूँ, तो चलिए साखी सुनते हैं। साध संगत जी, एक चित्रकार था जो बहुत ही सुंदर चित्र बनाता था। लोग उसकी चित्रकारी की बहुत तारीफ करते थे। एक दिन कृष्ण मंदिर के भक्तों ने उस चित्रकार से कहा कि वो श्री कृष्ण और कंस का भी एक चित्र बनाए। चित्रकार इस काम के लिए तैयार हो गया कि आखिर भगवान का काम है, पर उस चित्रकार ने कुछ शर्तें सभी के सामने रखी। चित्रकार ने कृष्ण भक्तों से कहा कि मुझे योग्य पात्र चाहिए, अगर मुझे पात्र मिल जाएंगे तो मैं आसानी से चित्र बना दूंगा। अब श्री कृष्ण के चित्र के लिए एक योग्य नटखट बालक और कंस के लिए एक क्रूर भाव वाला व्यक्ति लाकर दें, तब मैं चित्र बनाकर दूंगा। कृष्ण मंदिर के भक्त एक बालक को लेकर आए। वो बालक बहुत ही सुंदर और नटखट था। चित्रकार ने उसे पसंद किया और उस बालक को सामने बिठाकर बाल कृष्ण का एक बहुत ही सुंदर चित्र बनाया। अब बारी कंस की थी, पर क्रूर भाव वाले व्यक्ति को ढूंढना थोड़ा मुश्किल था। जो व्यक्ति कृष्ण मंदिर भक्तों को पसंद आता वो चित्रकार को पसंद नहीं आता था। वक्त गुजरता गया, कई साल बीत गए और कंस का चित्र बना ही नहीं। आखिरकार थक हार कर सालों बाद वो सभी कृष्ण भक्त अब उस चित्रकार को लेकर एक जेल में गए, जहां उम्र कैद काट रहे अपराधी थे। उन अपराधियों में से एक को चित्रकार ने पसंद किया और उसे सामने बिठाकर उसने कंस का एक चित्र बनाया। कृष्ण और कंस की वो तस्वीरें सालों के बाद पूरी हुई। कृष्ण मंदिर के भक्त वो दो तस्वीरें देखकर मंत्रमुग्ध हो गए। अब उस अपराधी ने भी कृष्ण जी की तस्वीर देखने की इच्छा व्यक्त की। साध संगत जी, उस अपराधी ने जब वो तस्वीरें देखी तो वो फूट फूट कर रोने लगा। अब सभी ये देखकर हैरान हो गए। चित्रकार ने उससे पूछा कि वो रो क्यों रहा है। तब वो अपराधी बोला, शायद आपने मुझे नहीं पहचाना, मैं वो ही बच्चा हूँ जिसे सालों पहले आपने बाल कृष्ण के चित्र के लिए पसंद किया था। मेरे कुकर्मों से आज मैं कंस बन गया हूँ। इस तस्वीर में मैं ही कृष्ण हूँ और मैं ही कंस हूँ। साध संगत जी, हमारे कर्म ही हमें अच्छा और बुरा इंसान बनाते हैं। अगर हमारे कर्म अच्छे और महान होते हैं तो लोग हमें बहुत सम्मान देते हैं, कहते हैं देखो ये इंसान तो देवता का रूप है।
इसीलिए कर्म का हमारे जीवन पर बहुत गहरा प्रभाव पड़ता है। लोग कहते भी हैं, कर्म हमारे श्रेष्ठ बनेंगे जब हम खुद पर गौर करेंगे। जैसा कर्म हम करेंगे हमें देखकर और करेंगे। इसीलिए साध संगत जी, हर इंसान को अच्छे कर्म ही करते रहना चाहिए, क्योंकि ये ज़िंदगी तो एक ही बार मिलती है। बदन मेरा मिट्टी का, सांसें मेरी उधार हैं, घमंड करें तो किस बात का, हम सब उस एक ही मालिक के तो किराएदार हैं। अगर साखी अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। साध संगत जी प्यार से कहना, Dhan nirankar ji.